है उत्तरप्रदेश की। जी हां, साप्ताहिक वीकली ट्रैकर, जिसके जरिए हम राजनीति में क्या कुछ हो रहा है, लोग क्या सोच रहे हैं नेताओं के बारे में, प्रधानमंत्री वर्सेस rahul gandhi. और बात आज उत्तरप्रदेश की होगी तो akhilesh yadav की भी होगी, mayawati की भी होगी। हम दिखाएंगे आपको कि लोकप्रियता के पैमाने पर किसका स्टॉक इस वक्त उछलकर आगे बढ़ रहा है और किसका नीचे धराशायी हो रहा है। ये जानने के लिए कि 2019 की तरफ बढ़ता हुआ ये देश किस फैसले की तरफ बढ़ रहा है, इसीलिए साप्ताहिक राजनीतिक ट्रैकर political stock exchange में आपका स्वागत है। तीन बेहद खास मेहमान जो उस तरफ हमारे साथ हैं, जिनको आप कह सकते हैं बन सकते हैं या नहीं गठबंधन के साथ ही, सवाल या निशान है। अखिलेश प्रताप सिंह जी कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता और वरिष्ठ नेता हमारे साथ हैं, घनश्याम तिवारी जी हमारे साथ हैं समाजवादी पार्टी की तरफ से, और सतीश प्रकाश जी जो कि समर्थक मैं कह दूं बीएसपी के, क्योंकि बीएसपी की तरफ से प्रवक्ता ही नहीं देती है mayawati जी की, क्या बातचीत की जाए।
जी। दलित एक्टिविस्ट हूं, दलितों के लिए काम करता
चलिए आगे बात होगी आपसे इस पर। खास मेहमान Shah Nawaz हुसैन साहब भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मोर्चा संभालेंगे। कितनी मुश्किल अगर ये गठबंधन हो जाता है और वाकई तीनों जो एक साथ खड़े हैं हाथ मिला लेते हैं, तो कैसे एक एक सीट पर सांस लेना मुहाल हो सकता है भारतीय जनता पार्टी के लिए, ये जानने की कोशिश करेंगे। अब हम आपको बताते हैं उत्तरप्रदेश में क्या कह रही है जनता, अगर आज वहां पर चुनाव हो तो किसकी कितनी है लोकप्रियता। जो सर्वे का सैंपल साइज है वो हम आपको बता दें, 31,200 लोग, हमने 31,200 लोगों से सभी 80 संसदीय क्षेत्रों में बातचीत की। ये 14 दिसंबर से 19 दिसंबर के बीच में किया गया सर्वे है। क्या है इस सर्वे के नतीजे? आपको सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वर्सेस rahul gandhi, लोकप्रियता के पैमाने पर दोनों कहां पर खड़े दिखाई दे रहे हैं, कितनी जनता किसके लिए वोट डालती हुई दिखाई दे रही है, इसके साथ शुरुआत करते हैं। तो इस सर्वे में अब आपके सामने हम आंकड़े रख रहे हैं प्रधानमंत्री, क्योंकि याद रखिए ये 2019 की रेस में साप्ताहिक राजनीतिक ट्रैकर हम कर रहे हैं, यानी हम आपको बताएंगे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, rahul gandhi, akhilesh yadav, mayawati की लोकप्रियता ये देखिए बढ़ते हुए कैसे मामला आगे बढ़ रहा है और ये यहां पर आके इक्यावन फीसदी पर प्रधानमंत्री का रुक गया है। आ, इधर अखिलेश जरूर है, लेकिन अगर जरा सा आगे बढ़िए और 26 फीसदी पर rahul gandhi को देखिए तो क्या पिछली बार से उनकी लोकप्रियता में उछाल है, देखना महत्वपूर्ण होगा। 11 फीसदी mayawati के साथ और 7 फीसदी अखिलेश के साथ। याद रखिए ये आंकड़े बहुत महत्वपूर्ण हैं क्योंकि ये प्रधानमंत्री के दावेदार के रूप में सामने किए गए आंकड़े हैं। मुख्यमंत्री का आंकड़ा अभी नहीं आया है आपके पास, वहां पे कड़ा मुकाबला है, किसके बीच में नहीं बताऊंगी, लेकिन यहां पर इक्यावन फीसदी के साथ आधा से ज्यादा जो आबादी है वहां की, कम से कम इस सैंपल सर्वे में मार्जिनली नरेंद्र मोदी को सबसे लोकप्रिय मान रही है प्रधानमंत्री के रूप में। अब हम आपको बताते हैं कामकाज, केंद्र सरकार के कामकाज पर, क्योंकि यही वो सवाल है जिस पर विपक्ष घेरने की कोशिश कर रहा है सरकार को। तो केंद्र सरकार के कामकाज पर क्या है लोगों की राय? बावन फीसदी लोग प्रधानमंत्री के कामकाज से संतुष्ट हैं, जैसा कि आप इस वक्त अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं। कितने लोग संतुष्ट नहीं हैं, अब ये भी हम आपको बताएंगे, क्योंकि धीरे धीरे ये आंकड़ा ऐसे लोगों की तरफ जाएगा जो थोड़े से संतुष्ट हैं और फिर जो असंतुष्ट और बहुत असंतुष्ट हैं। तो थोड़ा सा संतुष्ट जो लोग हैं वो नौ। अब फटाफट शाहनवाज जी वहां जोड़ रहे हैं कि बावन में जोड़ लिए नौ हो गया इकसठ, उनका उधर कैलकुलेशन चल रहा है और इधर आठ फीसदी को जोड़ा जाएगा। जो थोड़े से असंतुष्ट हैं उनके साथ जब आप उनतीस फीसदी असंतुष्टों को जोड़ दीजिए तो आंकड़ा कहां पर पहुंचता है। बहुत सेफ सिचुएशन नहीं दिखाई दे रही है यहां पर, लेकिन पता नहीं वाले भी दो फीसदी हैं जो इस पर टिप्पणी करने से बनना चाहते हैं। और अब वो चेहरा ये देख लीजिए, पहले एक बार कंसोलिडेटेड आंकड़ा जिसमें बावन में आप नौ जोड़ लीजिए और इधर उनतीस में आठ जोड़ लीजिए तो बन जाता है सैंतीस और उधर हो जाता है इकसठ। चलिए अब जल्दी से आपको लिए चलते हैं मुख्यमंत्री के तौर पर कौन सा वो चेहरा है जो अभी भी लोकप्रिय है। ये इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि स्टार प्रचारक है ना yogi adityanath बीजेपी के, बाकी मुख्यमंत्रियों को कहां इतनी रैलियां कराते हैं, इनको हर जगह ढोकर ले जाते हैं। और इसीलिए देखिए अड़तीस फीसदी लोग अभी भी मानते हैं कि मुख्यमंत्री के तौर पर सबसे लोकप्रिय चेहरा उनके लिए yogi adityanath का है। लेकिन यही वो आंकड़ा है जो मैं आपके सामने रखने के लिए उस समय कह रही थी, क्योंकि प्रधानमंत्री के तौर पर mayawati आगे हैं, लेकिन मुख्यमंत्री के तौर पर akhilesh yadav को सैंतीस फीसदी लोग पसंद कर रहे हैं, यानी सिर्फ एक फीसदी का फासला बच गया है yogi adityanath के साथ। इसका मतलब समझ रहे हैं आप, अभी बहुत महीने और साल नहीं हुए शासन के और ये हाल है yogi adityanath का। पंद्रह फीसदी mayawati के लिए, जैसा कि आपने देख लिया फासला है यहां पर, और rajnath singh को भी लेकर छह फीसदी है। अब आप छह फीसदी जोड़ मत लीजिएगा योगी जी में rajnath singh का। चलिए, तो ये हो गया मुख्यमंत्री का चेहरा। अब बात मुख्यमंत्री के कामकाज की कर लेते हैं कि आखिर उत्तरप्रदेश में कामकाज को लेकर क्या है लोगों की राय, yogi adityanath से कितने हैं खुश, कितने हैं नाखुश, कितने दिन वो रहते हैं। आजकल लोग पूछते हैं कि चुनाव प्रचार अन्य राज्यों में ज्यादा करते हैं। बहरहाल संतुष्ट सैंतीस फीसदी लोग हैं yogi adityanath से, थोड़ा संतुष्ट बारह फीसदी, तो एक कम से कम सैंतीस में अगर आप ये जोड़ देंगे तो पचास के करीब पहुंचता है, लेकिन नहीं है पचास। थोड़ा असंतुष्ट नौ फीसदी, पूरी तरह से असंतुष्ट पैंतीस फीसदी लोग, पैंतीस फीसदी लोग yogi adityanath के कामकाज से असंतुष्ट हैं। पता नहीं कहने वाले सात फीसदी लोग हैं। अब मुझे लगता है इसी पर चर्चा की शुरुआत कर लेते हैं। अभी रहिएगा हमारे साथ क्योंकि हम कुछ ही देर में आपको काम जो इश्यूज हैं वो जरूर दिखा दे रहे हैं, लेकिन गठबंधन का कितना कैसे फायदा हो सकता है ये भी हम आपको दिखाएंगे। सबसे बड़ा मुद्दा लेकिन बता देते हैं कि यूपी की जनता के मुताबिक क्या है। ये देखिए रोजगार, आ, सबसे बड़ा मुद्दा रोजगार को बता रही है वहां की जनता बत्तीस फीसदी के साथ, महंगाई को इक्कीस फीसदी। ये शाहनवाज हुसैन साहब पता नहीं इस पर क्या क्या बोलेंगे आज। कृषि सत्रह फीसदी गेम चेंजर माना जा रहा है, कर्ज माफी कीजिए, किसानों का वोट पाइए। भ्रष्टाचार पंद्रह फीसदी, नौ फीसदी हिंदू मुस्लिम विवाद, इसको इशू बता रहे हैं नौ फीसदी लोग।
असुरक्षा छह फ़ीसदी लोग इसको बता रहे हैं। चलिए अब चर्चा की शुरुआत करते हैं और सबसे पहला शाहनवाज हुसैन साहब आप ही के पास सवाल दागती हूं और वो सवाल यह है कि देखिए लोकप्रियता ऐसी नहीं है कि 2019 में वो वेव दिखाई दे जो 2014 में दिखाई दिया था, और यहाँ पे ये जो 9 फ़ीसदी हिंदू मुस्लिम विवाद कह रहे हैं उनकी नजर आप पर है और गुस्से में देख रहे हैं आपको वो।
देखिए, सर्वे जो है वो बहुत उत्साहवर्धक है हमारे लिए, क्योंकि हम शुरू से कहते रहे कि हम इक्यावन फीसदी वोट लेकर इस बार उत्तरप्रदेश में वोट लेंगे।
हाँ।
अगर हम इक्यावन फीसदी वोट लेंगे तो समझिए उत्तरप्रदेश के अंदर 80 की 80 लोकसभा भारतीय जनता पार्टी के झोली में आएगी। पिछली बार हम तिहत्तर थे, तब भी हमारा वोट प्रतिशत इक्यावन नहीं था।
हम्म।
और इस बार टारगेट है, जब आप लोगों ने महागठबंधन की बात हमसे जब भी पूछी तो हमने आपके प्रोग्राम में भी कहा कि ये इकट्ठे होकर भी हमसे इक्यावन फीसदी हम इनसे आगे रहेंगे।
छब्बीस ग्यारह सात जोड़ रहे हैं सर ऊपर में, ऊपर वाला आंकड़ा देखिए, छब्बीस में जोड़ दीजिए ग्यारह, सैंतीस और सात कितना हुआ, चौवालीस।
नहीं, मैं तो प्रधानमंत्री, देखिए अगला चुनाव प्रधानमंत्री, अग, अगला चुनाव अगला चुनाव प्रधानमंत्री के नाम पर लोकसभा का होना है, विधानसभा का चुनाव उसके बाद है। लेकिन आपने प्रधानमंत्री की, हाँ, आपने प्रधानमंत्री की लोकप्रियता अभी इक्यावन दिखाई है, छब्बीस अखिलेश जी हैं, ग्यारह mayawati जी हैं, तो मैं समझता हूं कि कोई तुलना नहीं है।
अरे सर आपका तो सब चुनाव ही मोदी जी के नाम पे होता है। हाँ। हाँ।
अगर ये सबके आंकड़े आप जोड़ दीजिए, चलिए, क्योंकि ये political stock exchange है, इसमें दावों का नहीं है।
हाँ। चौवालीस फीसदी।
और मैं मानता हूं कि अगर सबको जोड़ लें तब भी हम इनसे काफी आगे हैं। इसलिए उत्तरप्रदेश की जनता इस बार शत प्रतिशत सीट देगी।
अरे प्रभु इतना बता दीजिए, लहर दिखाई दे रहा है आपको इन आंकड़ों में?
ये लहर नहीं है, ये सुनामी है।
लहर है, ये सुनामी है।
ये नरेंद्र मोदी जी की सुनामी है, जिसमें हमारे जो सामने जो भी गठबंधन खड़ा होगा वो बह जाएगा।
अखिलेश प्रताप सिंह जी सुनामी आई हुई है, सुनामी आई हुई है, बह जाइएगा,
हाँ, बीजेपी में आई हुई है, बह रही है बीजेपी। देखिए एक्सचेंज में क्या होता है, आज से और ऊपर सुबह डाउन, कोई स्थिरता तो हो नहीं। और सबसे बड़ा PoliticalStockExchange होता है वो पॉलिटिशियंस होते हैं। ये इक्यावन है, ये पंद्रह परसेंट है आज मोदी जी, क्योंकि अगर, हाँ, क्योंकि अगर एक पंद्रह परसेंट नहीं होते तो इनके मित्रों की संख्या बढ़ती।
पलट दिए आप।
इनके मित्र तो इनको छोड़ के भाग क्यों रहे हैं? क्योंकि उन्हें पता है कि ये डूबने वाले हैं, सबको डुबो रहे हैं। इनके अलायंस पार्टनर भाग रहे हैं, आधा दर्जन से ऊपर भाग चुके। इनके सिटिंग एमपीज बीजेपी पे बहुत गंभीर गंभीर आरोप लगा के बीजेपी की प्राथमिक सदस्यता और संसदीय तक से त्यागपत्र दे चुके हैं। इनके कैबिनेट मिनिस्टर्स, दो कैबिनेट मिनिस्टर उमा भारती जी, सुषमा स्वराज जी, वो ऐलान कर चुकी हैं हम चुनाव नहीं लड़ेंगे। इनके जो यूपी बिहार तमाम जो मित्र हैं वो किस तरह से पीछे भाग रहे हैं, तो ये दर्शाता है।
अपना बताइए ना सर, अब अपना बताइए जरा।
ये आपने उनका पूछा इसलिए उनका बताया।
ये दोनों तो बंटवारा कर लिए सीटों का, छोड़ दिया आपको उत्तरप्रदेश में।
आप चिंता मत करें,
कह रहे हैं कि गोरखपुर में जिसका जमानत जब्त हो ऐसी पार्टी को क्यों शामिल करें?
वो आप कहते रहें, कुछ भी कहें, इसी तरह देखिए, जिसको भी मैं आपको कुछ तथ्यों के साथ बात रखता हूं, इसी तरह की गलतफहमी अभी लेटेस्ट पांच राज्यों के चुनाव में छत्तीसगढ़ में जब अलायंस, प्लीज बात रखना, मैं तथ्यों में बात करता हूं, उदाहरण के साथ रखता हूं, मैं जो बात, हाँ नहीं नहीं, छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में जब महागठबंधन या गठबंधन जो कुछ भी नहीं हुआ तो आप सारे लोग बताते थे गई कांग्रेस अब नहीं आने वाली है, गठबंधन नहीं हुआ है, कांग्रेस अब कैसे आ पाएगी।
हाँ। हम नहीं, वो कह रहे हैं। हाँ। ठीक है, मध्य प्रदेश।
एक उदाहरण परिणाम आपके सामने। दूसरा उदाहरण 2009 में भी जब सब लोग बताते थे, यहां तक कि हमको बताते थे कि 15 सीट से ज्यादा आप लड़ने लायक नहीं है, हम अलग मिलकर लड़ते तो 22 सीटें, 21 जीते थे, एक बाद उपचुनाव जीते, 22 जीते। तो ये कोई खाता भाई नहीं है किसी इकोनॉमिक्स का, ये राजनीति है। यहाँ पे चुनाव होना है दिल्ली का।